नमस्कार दोस्तों, भारत ने balakot पर air strike किया तो drdo द्वारा बनाए गए स्वदेशी स्मार्ट गाइडेड बॉम्ब पर भरोसा नहीं किया गया और उसकी जगह Israel में बना हुआ spice 2000 laser guided bomb इस्तेमाल किया। ऐसा क्यों किया गया? क्या भारत को अपनी ही टेक्नोलॉजी पर विश्वास नहीं है या वजह कुछ और थी? क्या Israel में बने इन्हीं लेजर गाइडेड बॉम्ब्स ने हमें कारगिल में जीत दिलाने में अहम भूमिका निभाई थी? इसके अलावा भी इस वीडियो में जानेंगे कहां तक निर्भय और अस्त्रा मिसाइल की डेवलपमेंट हो चुकी है और अब इनमें स्वदेशी कंपोनेंट कितने परसेंट हैं, यानी भारत के बने हुए उपकरण अब कितने परसेंट लग चुके हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूं आपका Amit updates चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आप सभी को पता है कि भारत ने पाकिस्तान में अंदर घुसकर balakot इलाके में air strike की और जैश ए मोहम्मद के आतंकवादी ट्रेनिंग कैंप पर लेजर गाइडेड बॉम्ब्स गिराए गए थे। ये बॉम्ब्स थे spice 2000, इन्हें mirage 2000 फाइटर जेट से गिराया गया था, लेकिन ये बॉम्ब पहली चॉइस नहीं थे। drdo द्वारा विकसित SAAW यानी कि smart anti airfield weapon को इनकी जगह पर गिराया जाना था। ये बॉम्ब spice 2000 के मुकाबले छोटे आकार के थे, लेकिन इनमें क्षमता spice 2000 वाली ही थी। साथ ही ये हाईली एक्यूरेट बॉम्ब्स हैं जिनका काम होता है कि वो जाकर दुश्मन के बंकरों को अंदर तक पेनिट्रेट करके फटे, जिससे दुश्मन को ज्यादा से ज्यादा नुकसान हो। drdo ने इनको फ्रांस में बने हुए mirage 2000 फाइटर जेट में इंटीग्रेट करना भी शुरू कर दिया था, लेकिन फिर अचानक से यह फैसला बदल दिया गया और Israel में बने spice 2000 बॉम्ब्स को ही लगाया गया। इसके बदलाव के पीछे दो कारण रहे। पहला कारण था कि drdo का smart anti airfield weapon battle proven नहीं था, इसके सारे टेस्ट तो सक्सेसफुल थे, लेकिन spice 2000 बहुत सालों से अपनी एक्यूरेसी साबित करते हुए आए हैं। दूसरा कारण यह रहा कि ये बॉम्ब्स mirage 2000 में लगने वाले थे और इससे पहले drdo ने अपना यह स्मार्ट बॉम्ब जैगवार और सुखोई 30 फाइटर जेट में तो इंटीग्रेट किए हुए थे, लेकिन अब उन्हें mirage 2000 में इंटीग्रेट करना था और बिना टेस्टिंग के इन्हें सीधा दुश्मन के इलाके में भेजना ठीक नहीं रहता। हो सकता है कि ये बॉम्ब सही से इंटीग्रेट ना हो पाए हो और सटीक कैलकुलेशन ना होने से अपने सही निशाने पर ना लगे। इससे भारत और इंडियन एयरफोर्स को बहुत शर्मिंदगी उठानी पड़ती। भारत ये रिस्क नहीं लेना चाहता था। वैसे अगर drdo के smart anti airfield weapon की बात करें तो इसमें इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम लगा हुआ है, जिससे यह वातावरण की स्थिति व टारगेट के लोकेशन के हिसाब से अपना रास्ता चुन सकता है। साथ ही इसमें तस्वीरें भेजने की क्षमता भी है, जिससे अनुमान लगाया जा सके कि बॉम्ब्स सही जगह जाकर लगा है या नहीं और इसने कितना नुकसान पहुंचाया है दुश्मन के बंकर, एयरफील्ड या कैनोपी को किस हद तक डैमेज किया है। इसकी एक्यूरेसी 2 मीटर से लेकर 7 मीटर की है और यह 100 किलोमीटर दूर से ही छोड़ा जा सकता है। इस बॉम्ब के अभी तक लगभग 17 सक्सेसफुल ट्रायल्स हो चुके हैं। वैसे एक बात और जो शायद आपको पता हो, वो ये कि जो लेजर गाइडेड बॉम्ब्स यानी कि Israel के spice 2000 हमने दागे थे, ये उसी Israel के हैं जिसने हमें 1999 में कारगिल के समय इन लेजर गाइडेड बॉम्ब्स की सहायता से कारगिल लड़ाई जिताने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उस समय जब पाकिस्तानी सोल्जर्स व आतंकवादी धोखे से कारगिल की पहाड़ियों की चोटी पर बने बंकर्स में आकर बैठ गए थे और ऊंचाई का फायदा उठाते हुए भारत को काफी परेशान किए हुए थे, उस समय भारत अपनी एयरफोर्स की मदद नहीं ले पा रहा था क्योंकि हमारे पास सटीक निशाना लगाने वाले लेजर गाइडेड बॉम्ब्स नहीं थे। अनगाइडेड बॉम्ब्स थे जिनके निशाने पर लगने की कोई गारंटी नहीं थी और निशाना लगाने के चक्कर में बॉर्डर क्रॉस होने का भी अंदेशा था। ऐसे समय में भारत ने Israel से मदद मांगी और Israel ने बिना देरी किए हुए तुरंत अपने बॉम्ब्स व इंजीनियर्स को भारत भेजा। उन्होंने बहुत कम समय में ही ये laser guided bombs mirage 2000 fighter jet में इंटीग्रेट किए। उसके बाद इंडियन एयरफोर्स ने मोर्चा संभालते हुए पाकिस्तानी बंकरों को चुन चुन कर तबाह कर दिया, जिससे पाकिस्तान पीछे हटने को मजबूर हुआ और भारत कारगिल की इस लंबी चली लड़ाई को जीत सका। वहीं दूसरी तरफ अगर मिसाइल्स के क्षेत्र की बात करें तो काफी अच्छी खबरें आ रही हैं। drdo ने हाल ही में Astra air to air missile के नेक्स्ट वर्जन यानी कि astra mk2 के डेवलपमेंट को जल्दी से पूरा करने की बात कही है, जिससे इसकी रेंज लगभग 150 किलोमीटर तक हो जाएगी और इसकी गिनती दुनिया की बेहतरीन एयर टू एयर मिसाइल्स में होने लगेगी। अब ट्री टॉप ऊंचाई पर उड़ने वाली और रडार को चकमा देने में समर्थ निर्भय क्रूज मिसाइल के बारे में भी अपडेट आई है कि नेक्स्ट टेस्ट में इसमें स्वदेशी सीकर व इंजन लगाया जाएगा। भारत ने पहले ही ब्रह्मोस मिसाइल के लिए स्वदेशी सीकर डेवलप करके टेस्ट किया हुआ है। वहीं एक और सीकर का डेवलपमेंट चल रहा है। दोनों में से जो ज्यादा अच्छे से कंपेटिबल होगा और जो अच्छे रिजल्ट देगा उसे nirbhay missile में लगा दिया जाएगा। साथ ही स्वदेशी मानिक इंजन का भी प्रोडक्शन जल्दी ही शुरू होने जा रहा है। निर्भय क्रूज मिसाइल के नेक्स्ट टेस्ट में जब मानिक इंजन और स्वदेशी सीकर लग जाएंगे तो यह मिसाइल पूरी 100% इंडियन इक्विपमेंट्स पर बनी कहलाएगी, जो एक बड़ी उपलब्धि से कम नहीं है। दोस्तों, क्या आप भारत की मिसाइल टेक्नोलॉजी और नए-नए वेरिएंट्स की सफलता को काफी मानते हैं या अभी भी भारत को और तेजी से अपने डेवलपमेंट प्रोग्राम को बढ़ाते हुए डेवलपमेंट और टेस्टिंग में लगने वाले समय को कम करना चाहिए?
कृपया कमेंट सेक्शन में बताइए। साथ ही आप Israel को भारत के सहयोगी के रूप में 10 में से कितने अंक देना चाहेंगे? अंक देते समय यह बात भी ध्यान में रखिएगा कि जब कारगिल के समय Israel फटाफट कई तरह के बॉम्ब्स की सप्लाई भारत को कर रहा था, तब अमेरिका समेत कई देशों ने Israel पर काफी दबाव भी डाला था कि वह भारत की मदद ना करे, लेकिन Israel ने किसी की नहीं सुनी। दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करिए, इसे शेयर करिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।